नमस्कार प्यारे बच्चों, Prabhas channel Hindi पर मैं Sangeeta Bhayana आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम इस video में कवि आलोक धन्वा जी द्वारा लिखित कविता पतंग के बारे में पढ़ेंगे, जिसे कक्षा बारहवीं के लिए आरोह भाग दो से लिया गया है। इस video में आप कवि परिचय, कविता का सार और अर्थ सहित व्याख्या पढ़ेंगे। बच्चों, किसी भी कविता अथवा पाठ को पढ़ने एवं समझने से पहले उसके कवि, कवयित्री, लेखक या लेखिका के बारे में जान लेना अति आवश्यक होता है, ताकि हम उनके विचारों से अवगत हो सकें। आलोक धन्वा जी का जन्म सन 1948 ईस्वी में बिहार के मुंगेर ज़िले में हुआ था। साहित्य में इनका काफ़ी योगदान रहा है, जिसके कारण इन्हें राहुल सम्मान भी प्राप्त हुआ। इनकी पहली कविता जनता का आदमी सन 1972 में प्रकाशित हुई और उसके बाद इन्होंने भागी हुई लड़कियाँ, ब्रूनो की बेटियाँ आदि कविताओं से काफ़ी प्रसिद्धि प्राप्त की। इनकी कविताओं का एकमात्र संग्रह मिलता है जिसका नाम है दुनिया रोज़ बनती है। इनके काव्य में भारतीय संस्कृति का चित्रण दिखाई देता है और इसके साथ साथ ये बाल मनोविज्ञान के ज्ञाता हैं, अर्थात बाल मनोविज्ञान बालकों की मनोवृत्ति को समझने वाले। इन्होंने शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली में लिखा। इनकी भाषा सहज एवं सरल है। इन्होंने अपनी कविताओं में अलंकारों का बहुत सुंदर प्रयोग किया है। पतंग कविता भी बाल सुलभ इच्छाओं व उमंगों पर आधारित है। उन्होंने इस कविता में बच्चों की मनोवृत्ति को अच्छी तरह से प्रस्तुत किया है। तो आइए हम आगे कविता के सार के बारे में जान लेते हैं। बच्चों, पतंग का नाम सुनकर आपको भी अच्छा लगा होगा। अधिकतर बच्चे, विशेष रूप से लड़कों को पतंग उड़ाने का बहुत शौक़ होता है और उन्हें बहुत अच्छा लगता है। इस कविता में भी कवि ने कुछ ऐसा ही वर्णन किया है। इसे पढ़कर आपको ऐसा लगेगा कि जैसे यह आपके लिए ही लिखी गई हो। पतंग कविता में कवि ने प्रकृति में आए परिवर्तन को अभिव्यक्त करने के लिए सुंदर बिंबों का उपयोग किया है। सुंदर सुंदर चित्र कवि ने प्रस्तुत किए हैं।
पतंग बच्चों की उमंग और रंग बिरंगे सपनों का सहारा है, जिसके माध्यम से वे आकाश की ऊंचाइयों को छूकर उसके पार जाना चाहते हैं। बच्चों को ऐसा लगता है कि जैसे जैसे पतंग आकाश को छू रही है, वह भी पतंग के साथ ऊपर उड़ते चले जा रहे हैं। उनकी मन की उड़ान भी भागती चली जाती है। कवि ने इस कविता में भादों के बरसते मौसम के बाद आने वाली शरद ऋतु का वर्णन किया है, अर्थात बारिश के मौसम के बाद आने वाली हल्की हल्की ठंडक का वर्णन किया है। खिली हुई धूप, शरद ऋतु में हल्की हल्की धूप चारों ओर खिली हुई है और मौसम बहुत सुहावना है और इस उमंग के माहौल में बच्चे पतंग उड़ाने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। जब बच्चे पतंग उड़ाते हैं तो उन्हें पतंग उड़ाते हुए वो किधर भी निकल जाते हैं, ना तो उन्हें छतों के किनारों का डर होता है, ना ही गिरने डर गिरने का खतरा होता है। बच्चे गलियों में, छतों पर, बाहर मैदान में, खुले में आराम से पतंग उड़ाते हैं। उड़ाते उड़ाते, किलकारियाँ मारते, सीटियाँ बजाते हुए वे उड़ते चले जाते हैं। ऐसे लगता है उनके पाँव को पंख लग गए हों। कपास की तरह, जिस तरह से कपास बहुत हल्की होती है, मुलायम होती है, ऐसे ही बच्चों के पाँव में भी पंख लग जाते हैं, वे उड़ते दिखाई देते हैं। उनके शरीर में गजब की शक्ति और उत्साह दिखाई देता है। कभी-कभी तो छतों पर पतंग उड़ाते समय वे खतरनाक किनारों से गिरते गिरते बच जाते हैं, लेकिन इसके बाद इनका साहस और आत्मविश्वास और अधिक बढ़ जाता है। इसी भाव को कवि ने इस कविता में प्रस्तुत किया है। सबसे तेज बौछारें गईं, भादो गया सवेरा हुआ, खरगोश की आंखों जैसा लाल सवेरा, शरद आया पुलों को पार करते हुए, अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए, घंटी बजाते हुए ज़ोर ज़ोर से, चमकीले इशारों से बुलाते हुए, पतंग उड़ाने वाले बच्चों के झुंड को चमकीले इशारों से बुलाते हुए और आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए। प्रस्तुत पंक्तियाँ आलोक धन्वा जी द्वारा रचित कविता पतंग से ली गई हैं। इस कविता में कवि ने मौसम के साथ प्रकृति में आने वाले परिवर्तन का वर्णन किया है और बच्चों की उत्साह और उमंग से भरी दुनिया का वर्णन किया है कि बच्चों की दुनिया बेफिक्री होती है, उन्हें किसी भी प्रकार की कोई चिंता नहीं होती। सबसे तेज बौछारें गई, भादो गया। भादो का मौसम महीना चला गया है। भादो के महीने में तेज़ बारिश होती है और तेज़ बारिश का महीना चला गया है। तेज़ बारिश के कारण तेज़ तेज़ बौछारें पड़ती थी और वे समाप्त हो गई हैं।
और भादों के महीने के जाने के साथ ही शरद ऋतु का आगमन हो गया, सवेरा हुआ, शरद ऋतु का सवेरा हो गया। शरद ऋतु का सवेरा ऐसा लगता है जैसे खरगोश की आँखों जैसा, जैसे खरगोश की आँखों की लालिमा होती है, शरद ऋतु की सुबह की लालिमा भी वैसे ही होती है। तो कवि ने यहाँ खरगोश की आँखों के साथ शरद ऋतु की सुबह की तुलना की है। शरद आया पुलों को पार करते हुए, कवि ने यहाँ शरद ऋतु का मानवीकरण करते हुए कहा है कि शरद ऋतु रूपी कोई मनुष्य अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए, अपनी नई और चमकती हुई साइकिल पर पर बैठकर उसे तेज चलाते हुए पुलों को पार करके वह आ गया है और साइकिल की घंटी बजाते हुए ज़ोर ज़ोर से ज़ोर ज़ोर से साइकिल की घंटी बजाकर ऐसा लगता है जैसे किसी को बुलाना चाह रहा है। चमकीले इशारों से बुलाते हुए, खुश होकर उमंग से, उत्साह से वह इशारों से बच्चों को बुला रहा है। पतंग उड़ाने वाले बच्चों के झुंड को, ऐसे बच्चे जो दूर पतंग उड़ाने के लिए झुंड में, समूह में खड़े हुए हैं, वह अपने इशारों से खुश होकर उन बच्चों को बुला रहा है। उन्हें बुलाते हुए ऐसा लगता है कि जैसे कवि ने आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए जैसे ऐसा लगता है कि शरद ने आकाश को और मुलायम कर दिया है। मतलब शरद ऋतु की सुबह इतनी सुंदर और कोमल है, ऐसा लगता है कि चारों तरफ वातावरण बड़ा ही मनमोहक हो गया है। आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए कि पतंग ऊपर उठ सके, दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज़ उड़ सके, दुनिया का सबसे पतला कागज़ उड़ सके, बांस की सबसे पतली कमानी उड़ सके कि शुरू हो सके सीटियों, किलकारियों और तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया। इन पंक्तियों में कवि कहता है कि शरद, सर्दी की ऋतु शुरू होने पर आकाश बहुत मुलायम हो जाता है, कोमल हो जाता है, ठंडी ठंडी मीठी हवा चलने लगती है, स्वच्छ वातावरण दिखाया दिखाई देता है और माहौल और भी उत्साहवर्धक हो जाता है। तो कवि कहता है कि आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए कि आकाश बहुत मुलायम बन गया है, कोमल स्वच्छ हो गया है, ताकि पतंग ऊपर उड़ सके, पतंग आसानी से ऊपर उड़ सके, दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज़ उड़ सके।
कवि ने पतंग को संसार की सबसे हल्की और रंगीन चीज़ कहा है। रंगीन आपने भी देखा होगा कि बाज़ार में बहुत रंग बिरंगी पतंगें मिलती हैं और बच्चे भी अपनी पसंद की रंग बिरंगी पतंगों को खरीद कर लाते हैं। तो इसलिए कवि ने वैसा ही वर्णन यहाँ किया है। तो कवि ऐसा माहौल बनाता है कि दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज़ उड़ सके, यानी बच्चे पतंगों को आसानी से उड़ा सके। दुनिया का सबसे पतला कागज़ उड़ सके। पतंग कागज़ की बनती है और पतंग का कागज़ बहुत अधिक पतला होता है। तो वही बात कवि ने कही है कि दुनिया का सबसे पतला कागज़ आसानी से उड़ सके, ऐसा वातावरण बन गया है। बांस की सबसे पतली कमानी उड़ सके। पतंग के बीच में एक बांस की पतली सी कमानी लगी होती है जिसमें डोर बांधकर बच्चे उस पतंग को उड़ाते हैं। तो कवि ने उसी का वर्णन यहाँ किया है कि बच्चे दुनिया के सबसे पतले कागज़ वह बांस की सबसे पतली कमानी से बनी पतंग को आसानी से उड़ा सकें। जब पतंगें आकाश में उड़ती हैं तो क्या होता है? शुरू हो सके सीटियों, किलकारियों और तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया। बच्चे उत्साह से, उमंग से सीटियाँ बजाने लगते हैं, किलकारियाँ मारने लगते हैं और बच्चे एक दूसरे की पतंग काट कर बड़े खुश होते हैं। अपनी पतंग को दूसरी की पतंग से और अधिक ऊंचा उड़ाना चाहते हैं और आकाश की ऊंचाइयों को छू लेना चाहते हैं। उनका उत्साह, उनकी उमंग देखते ही बनता है। इस ऋतु में रंग बिरंगी तितलियां भी दिखाई देने लगती हैं तो बच्चे भी तितलियों की तरह कोमल व नाजुक होते हैं। तितलियां भी अलग अलग फूलों पर इधर उधर रंग बिरंगी तितलियां मंडराती रहती हैं। ऐसे ही बच्चे रंग बिरंगी पतंगों के साथ ऐसे लगता है कि आकाश में साथ ही उड़ते चले जा रहे हैं। तो इन पंक्तियों में कवि ने शरद ऋतु का बड़ा ही सुंदर वर्णन किया है और सर्दी की ऋतु का मानवीकरण किया है। इसके साथ साथ उपमा, अनुप्रास, श्लेष, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का भी बड़ा सुंदर प्रयोग कवि ने किया है। खड़ी बोली और मिश्रित शब्दावली है। कवि ने इसमें लक्षणा शक्ति का प्रयोग किया है। पतंग को लक्षित करके उसने अपने मन के भाव बताए हैं।
जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं कपास। पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास। जब वे दौड़ते हैं बेसुध, छतों को भी नरम बनाते हुए, दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए, जब वे पैंग भरते हुए चले आते हैं, डाल की तरह लचीले वेग से अक्सर छतों के खतरनाक किनारों तक, उस समय गिरने से बचाता है उन्हें सिर्फ उनके ही रोमांचित शरीर का संगीत। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ उन्हें थाम लेती हैं महज एक धागे के सहारे। इन पंक्तियों में कवि ने बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। कवि ने बच्चों के शरीर को कपास की तरह बोला है। जिस तरह से कपास बहुत, कपास रुई बहुत ही कोमल, सॉफ्ट होती है, ऐसे ही बच्चों का शरीर भी बड़ा कोमल होता है, लचक होती है, उनके शरीर में नरमी होती है। तो कवि ने कहा है कि बच्चों का शरीर कपास की तरह नरम होता है। ये बच्चे नरम शरीर के साथ ही पैदा होते हैं। पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास। यहाँ तक कि पृथ्वी, धरती भी ऐसा लगता है कि उनका स्पर्श करने के लिए उत्सुक रहती है उनके बेचैन पैरों के पास। वह भी उसके, उनके पैरों के पास आती है और उन्हें छू लेना चाहती है। बच्चे जब मस्ती से बेसुध होकर, जब वे दौड़ते हैं बेसुध, मस्ती से बेसुध होकर दौड़ते हैं, बेसुध मस्त होकर दौड़ते हैं, उन्हें कुछ परवाह नहीं होती। धरती भी उन्हें बहुत कोमल लगती है, धरती भी उनका साथ देती है और उन्हें कुछ भी पाँवों में कठिनाई महसूस नहीं होती। छतों को भी नरम बनाते हुए, पतंगे उड़ाते हुए बच्चे एक घर से दूसरे घर की छतों पर भी टापते हुए चले जाते हैं और छत भी उन्हें कठोर नहीं लगती, बहुत नरम लगती है, क्योंकि उनके मन में पतंग उड़ाने का इतना उत्साह और उमंग होता है, उन्हें ये सब चीज़ें दिखाई ही नहीं देती। दौड़ते समय उन्हें मकान की छतें भी कठोर नहीं लगती, उनके पैरों से छतें भी नरम हो जाती हैं। उनके पैरों से ऐसी आवाज़ आती है जैसे दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए। मृदंग होता है एक वाद्य यंत्र, ढोल जैसा एक वाद्य यंत्र होता है जिसे बजाने से बड़ी ही मधुर ध्वनि आती है। तो बच्चे जब पतंग उड़ाते हुए छतों पर दौड़ते हैं तो ऐसा लगता है कि सारी दिशाओं से मृदंग जैसा मीठा स्वर उत्पन्न हो गया हो।
जब वे पैंग भरते हुए चले आते हैं, पैंग भरना झूला झूलना। कवि कहता है कि बच्चे पतंग उड़ाते हुए इधर से उधर झूले की तरह आगे पीछे होते रहते हैं। ऐसे लगता है कि जैसे वे झूला झूल रहे हों। डाल की तरह लचीले वेग से अक्सर, डाल टहनी, जिस तरह से पेड़ की कोई टहनी आगे पीछे हिलती रहती है अपने लचकदार शरीर से, गति वेग गति, तो ऐसे ही बच्चे, बच्चों के शरीर में भी डाली टहनी की तरह एक लचीलापन आ जाता है। वह भी कभी ऊपर, कभी आगे, कभी पीछे, कभी इधर, कभी उधर भागते चले जाते हैं। छतों के खतरनाक किनारों तक, यहाँ तक कि पतंग उड़ाते उड़ाते वह कभी-कभी छतों के किनारों तक आ जाते हैं जो बड़े खतरनाक होती हैं। उस समय गिरने से बचाता है उन्हें। अचानक ही वह अपने आप को संभाल लेते हैं, गिरने से बचा लेते हैं। सिर्फ उनके ही रोमांचित शरीर का संगीत, उस समय उन्हें कौन बचाता है? उनका शरीर रोमांचित जो उत्साह से, मस्ती से भरा होता है, उन्हें केवल आकाश में पतंग उड़ाना, पतंग को अधिक ऊंचाइयों तक ले जाना ही दिखाई दे रहा होता है। तो उस समय उनकी शरीर का वह रोमांच सारी खतरनाक जगहों पर उन्हें बचा लेता है। उनके अंदर एक अजीब सा उत्साह, एक उमंग होती है कि उन्हें ये सब चीज़ें बेकार लगती हैं। एक क्षण का डर, उन गिरने का डर उनके मन में आता है, लेकिन उसी समय पतंग उड़ाने का जोश उन्हें वापस फिर उसी माहौल में ले जाता है। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ उन्हें थाम लेती हैं महज एक धागे के सहारे। उस समय उनका सारा ध्यान केवल धागा, पतंग की जो डोर होती है, मांझा जो डोर होती है, वह उसे पकड़कर सिर्फ उनका ध्यान पतंग को और अधिक ऊंचाइयों पर ले जाने में ही लगा होता है। ऐसा लगता है मानो पतंग की ऊंचाइयों ने ही उन्हें केवल डोर के सहारे थाम लिया हो। कवि ने इन पंक्तियों में बड़ा ही मनोरम चित्रण प्रस्तुत किया है और आपको भी ऐसा लग रहा होगा कि शायद आपके साथ भी ऐसा होता है। तो यहाँ कवि ने मानवीकरण, अनुप्रास, उपमा आदि अलंकारों का सुंदर प्रयोग किया है। पतंगों के साथ साथ वे भी उड़ रहे हैं अपने रंध्रों के सहारे। अगर वे कभी गिरते हैं छतों के खतरनाक किनारों से और बच जाते हैं तब तो और भी निडर होकर सुनहले सूरज के सामने आते हैं। पृथ्वी और भी तेज़ घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास।
इन पंक्तियों में कवि ने बताया है कि पतंगों के साथ साथ वे वे कौन? बच्चे भी उड़ रहे हैं कि जैसे जैसे बच्चों की पतंग आकाश की ऊंचाइयों को छू रही है वैसे वैसे बच्चों का मन भी आकाश में पतंग के साथ साथ उड़ रहा है। अपने रंध्रों के सहारे, रंध्रों, सुराखों, रोएँ, पतंग उड़ाते समय बच्चों के शरीर के रों रोएँ खड़े हो जाते हैं, अर्थात रोमांचित हो जाते हैं। उनमें एक अजीब सी मस्ती और लगन दिखाई देती है। तो बच्चे, बच्चों के शरीर भी संगीत उत्पन्न कर रहे हैं और आकाश में उड़ते हुए से प्रतीत हो रहे हैं। अगर वे कभी गिरते हैं छतों के खतरनाक किनारों से, कभी-कभी बच्चे पतंग उड़ाते समय छतों के किनारों से गिर जाते हैं, लेकिन उनका शरीर इतना लचकदार होता है कि वह अपने आप को संभाल लेते हैं और बच जाते हैं और वे बच जाते हैं। तब तो उस समय क्या होता है, और भी निडर होकर उनके मन का डर समाप्त हो जाता है और वे अधिक उत्साह से सुनहले सूरज के सामने आते हैं। सुनहला सूरज अगली सुबह, अगले दिन का सूरज, और वे पूरे उत्साह के साथ अगले दिन सुनहरे सूरज के सामने से सामने फिर आ जाते हैं उसी उत्साह और दुगने उमंग के साथ पतंग उड़ाने के लिए। पृथ्वी भी तेज घूमती हुई आती है, उनकी गति और अधिक तेज हो जाती है। पृथ्वी और तेज गति और तेज गति से उनके बेचैन पैरों के पास, बेचैन पैरों के पास आती है, अर्थात उनके पैरों में, बच्चों के पैरों में एक अजीब सी गति आ जाती है। पतंग उड़ाने के लिए वे और अधिक उत्सुक हो जाते हैं, तो पृथ्वी और आकाश दोनों ही उसका साथ देते हैं। इन पंक्तियों में मुक्त छंद का प्रयोग किया गया है। मानवीकरण, अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग है और खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है। कवि ने यहाँ बच्चों के सुंदर रूप को, पतंग उड़ाते हुए सुंदर रूप को प्रस्तुत किया है और बच्चों की मन की भावनाओं को आप सबके सामने रखा है।
तो बच्चों, ये सुंदर सी रंग बिरंगी कविता आपको अवश्य पसंद आई होगी और इस कविता में आपने अपने आप को पाया होगा, आपको ऐसा लग रहा होगा कि जैसे ये आपकी ही कविता है, क्योंकि आप लोग भी ऐसा ही करते हैं और आपके अंदर भी ऐसा ही उत्साह और जोश देखने को मिलता है। तो इसी के साथ बच्चों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you and God bless you.